नमस्कार, मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जनवरी के आधे जो महीने हैं वो ख़त्म होने को है और अभी तक कोई भी रेलवे की वैकेंसी के कोई भी सुगबुगाहट देखने को नहीं मिल रही है। इवन जो वैकेंसी अभी खाली भी हुई है उसको जो है वो पीछे वाली जो कैंडिडेट वेटिंग में हैं उनसे भरा जा रहा है। जैसा कि कुछ दिन के पहले आपने नोटिस में देखा होगा कि स्टैंड बाय लिस्ट से भरा जा रहा है। जेई की हम बात करें या टेक्नीशियन की, लेकिन group d का ऐसा नहीं है, आ, वो फोर्थ डीवी तक निकाल रहे हैं, वो अलग मुद्दा है। लेकिन अभी तक वैकेंसी देखने को नहीं मिली है। और इसी बीच एक न्यूज़ में आप देख सकते हैं कि फरवरी के अंत तक चुनाव की घोषणा हो जाएगी, तो उसके बाद आचार संहिता लग जाएगा, तो क्या वैकेंसी आ, उसके बाद देखने को मिलेगी कि नहीं मिलेगी, इसी मुद्दे पे हम इस वीडियो को ओरिएंट करेंगे। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इससे पहले कि वीडियो शुरू हो, मैं आपको बता दूं कि वन डे सिलेक्शन सेल जो कि 12 से 13 जनवरी के बीच चल रहा है, 24 hours to decide your future, जो आपके प्रो पास का वैलिडिटी 6 मंथ था उसको बढ़ा के 2 मंथ और इस ऑफर के तहत दिया गया है, यानी कि प्लस 2 मंथ और कर दिया गया है। 8 मंथ तक आप सात सौ रुपये का जो पास था उसको घटा के 359 कर दिया गया है। ERMANISH कूपन कोड जरूर यूज कीजिएगा, इसमें आपको 10% का डिस्काउंट भी मिल रहा है। कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, railway, SSC, banking, defence, UPSC, तमाम जितने भी इंडिया के एग्जाम होते हैं सभी एग्जाम का आप मॉक टेस्ट लगा सकते हैं। 359 में 8 मंथ तक अनलिमिटेड बार लगा सकते हैं, एक ही मॉक टेस्ट को कई बार लगा सकते हैं जी, और अपना रैंकिंग सुधार सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया रैंकिंग आपको यहाँ पे मिल जाता है, तकरीबन 10 लाख प्लस एक्टिव यूजर है, तो आपको यहाँ पे एक्चुअल कंपटीशन का लेवल पता चल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, जल्दी से इस ऑफर को ग्रैब कर लीजिएगा क्योंकि ये ऑफर जल्द ही आपको ख़त्म हो जाएगी। 13 जनवरी लास्ट डेट है। तो मैं बात कर रहा था कि जो ये आपका, अ, फरवरी के अंत तक जो आपका ये, अ, चुनाव की घोषणा हो जाएगी और अप्रैल, अ, में ही मतदान के 3 चरण, कहने का मतलब ये है कि क्या ये जो चीज़ें हैं उससे पहले वैकेंसी देखने को मिलेगी, यानी कि फरवरी के अंत तक अगर चुनाव की घोषणा हो जाती है, या यहाँ पे कह रहा है कि, अ, 22 जनवरी के करीब 10 दिन पहले, अ, यहाँ पे देखिएगा, लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर, अ, मद्देनजर चुनाव आयोग ने बिहार सहि-, अ, सहित सभी राज्यों के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी की बैठक बुलाई है। बैठक राम मंदिर उद्घाटन यानी कि 22 जनवरी के करीब 10 दिन पहले 11-12 संभावित है। 2 दिन की सीईओ यानी कि मुख्य ची-, अ, निर्वाचन पदाधिकारी कॉन्फ्रेंस के, अ, के संकेत साफ है कि इसमें तैयारियां की समीक्षा के साथ संबंधित तारीखों पर चर्चा होगी कि कब चुनाव करवाना है। तो देखिए, सबसे बड़ी जो चीज़ है कि अगर चुनाव की घोषणा हो जाती है सपोज फरवरी के लास्ट में या, अ, मार्च के फर्स्ट वीक में हो जाती है, तो क्या उसके बाद वैकेंसी तकरीबन तीन महीना नहीं निकलेगी? क्योंकि उसके बाद इलेक्शन एक डेढ़ महीना खींचेगा, उसके बाद काउंटिंग वगैरह वगैरह, सरकार बनेगी तब जाके हो सकता है कोई वैकेंसी देखने को मिले या ना भी मिले, वो अलग मुद्दा है। तो कहने का मतलब ये है कि क्या ये तीन महीने अगर फरवरी तक नहीं वैकेंसी आती है, फरवरी तक वैकेंसी नहीं आती है तो फरवरी के बाद मार्च, अप्रैल, मई तक वैकेंसी कोई देखने को नहीं मिलेगी। तो ऐसा नहीं, देखिए चुनावी मुद्दा अलग चीज़ है कि चुनाव अगर हो रहे हैं तो क्या वैकेंसी कोई इंडिया में नहीं निकलेगी, तो ऐसा नहीं है। देखिए आचार संहिता से ये सब जो चीज़ें हैं वो परे है। आचार संहिता किस पे लागू होता है? सरकार की घोषणाओं पे लागू होता है कि हम ये नहीं आ, मतलब कूद कर सकते हैं, यहाँ पे ब्रिज नहीं बना देंगे, ये रोड नहीं बना देंगे। ये चुनावी, जब चुनाव का शंखनाद हो जाता है तब ये सब घोषणाएं नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ये इनडायरेक्टली वोटर को इफेक्ट डालेगा। लेकिन कोई ये जो वैकेंसी निकलती है वो किसी बोर्ड के थ्रू निकलती है, ना कि सरकार निकालती है। हाँ, वो अलग बात है कि इनडायरेक्टली उनका हाथ होता है, लेकिन डायरेक्टली जो है वो आपके गवर्नमेंट के जो बॉडी है, भारत सरकार के जो बॉडी है, रेल मंत्रालय, उसके भी एक बोर्ड है, रिक्रूटमेंट बोर्ड रेलवे का, वो निकालती है। तो वो ऐसा नहीं है कि आ, वो वेट करेगी, चुनाव आयोग आ, का उस पर नियंत्रण होगा। कहने का मतलब ये है कि वो जो आचार संहिता है उससे परे होता है, जो बोर्ड होता है वो परे होता है, वो कभी भी वैकेंसी निकाल सकती है, उसको ज़रूरत है तो वो ये नहीं देखेगी कि इलेक्शन है और आचार संहिता हमारे ऊपर लागू होता है। आचार संहिता उस पर नहीं लागू होती है, ये गवर्नमेंट पे लागू होती है कि गवर्नमेंट कोई घोषणा नहीं करेगी, बोर्ड तो वैकेंसी निकालेगी ही। तो ये अफवाहें जो फैली है कि वैकेंसी नहीं निकलेगी, हो सकता है कि जो बोर्ड में बैठे लोग हैं उनको ये निर्देश दिया गया हो कि आप तभी वैकेंसी निकालें जब इस ड्यूरेशन में चुनाव चल रही हो या चुनाव के दस दिन पहले आप निकालें, जिससे कि हम माहौल भी बनाया जा सके। तो कहने का मतलब ये है कि आप लोग को डरना नहीं है कि चुनाव आ रही है तो फरवरी तक वैकेंसी नहीं निकलेगी तो उसके बाद नहीं निकलेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। फरवरी में नहीं निकलती है तो मार्च में भी निकल सकती है, मार्च में नहीं निकलेगी तो अप्रैल में भी निकल सकती है। इसको चुनाव से रिलेट आपको नहीं करना। हाँ, वो अलग बात है, इनडायरेक्टली चुनाव पे ये प्रभाव डालती है कि अगर एक लाख वैकेंसी पहले निकल जाती है तो चुनाव पे इसका इफेक्ट देखने को मिलेगी। लेकिन आपको मैं आश्वस्त कर दूं कि आचार संहिता इस पे नहीं लागू होती है, यानी कि वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी चीज़ अगर आती है तो उस पर आचार संहिता नहीं लागू होती है। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।